आज है 9 अगस्त और आज का मोस्ट Important Current Affairs लेकर आया हूं। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ व्यापारिक संबंध समाप्त करने की घोषणा की है? तो हाल ही में पाकिस्तान ने भारत के साथ सभी व्यापारिक संबंधों को समाप्त करने की घोषणा की है। भारत ने हाल ही में अनुच्छेद 370 को हटाया है। इसी के विरोध में पाकिस्तान ने यह कदम उठाया है। इसी के साथ पाकिस्तान ने पाकिस्तान में भारत के उच्चायुक्त थे अजय बसरिया, उन्हें पाकिस्तान से भारत जाने का निर्देश दे दिया है। ठीक है, यानी अजय बसरिया अब वापस आ जाएंगे पाकिस्तान से। तो ध्यान में रखिए कि कौन थे पाकिस्तान में भारत के उच्चायुक्त? अजय बसरिया थे। उत्तर है पाकिस्तान। अब इसके बारे में जान लीजिए। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। वर्तमान में पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी, प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। पाकिस्तान में जो संसद है उसका नाम है नेशनल असेंबली और मुद्रा का नाम है पाकिस्तानी रुपया। अच्छा, पाकिस्तान की कैपिटल कहाँ है? इस्लामाबाद। नेक्स्ट, बॉलीवुड के प्रसिद्ध फिल्म मेकर का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? इनका नाम है जे ओम प्रकाश। हाल ही में इनका तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ऋतिक रोशन जो एक्टर हैं उनके ये नाना थे और फिल्म मेकर यानी निर्देशक थे। इन्होंने कुछ प्रसिद्ध फिल्मों का निर्देशन किया है। उन फिल्मों का नाम बता रहा हूँ। आपकी कसम, आखिर क्यों, अपनापन, आशा, अर्पण, आदमी खिलौना है इत्यादि। ठीक है, भारत सरकार ने निम्न में से किसे वीर चक्र से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो हाल ही में भारत सरकार ने विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को वीर चक्र से सम्मानित करने की घोषणा की है। विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान कौन है, इनके बारे में तो सभी लोग जानते होंगे। बालाकोट में हमले के दौरान इनका फाइटर प्लेन जो है वो क्रैश कर गया था और ये पाकिस्तानी एरिया में गिर गए थे। उसी समय पाकिस्तानी सैनिकों ने इन्हें पकड़ लिया था। बाद में पाकिस्तान ने इन्हें भारत को सौंप दिया था। तो यही है विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान। इन्हें हाल ही में भारत सरकार ने वीर चक्र से सम्मानित करने की घोषणा की है। वीर चक्र जो है युद्ध के समय दिया जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। ठीक है, युद्ध के समय दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है परमवीर चक्र और दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है महावीर चक्र। ठीक है, अच्छा आप ये बताइए कि शांति के समय दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? वो है अशोक चक्र।
उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2019 में भ्रामक विज्ञापनों का प्रचार करने पर कितना जुर्माने का प्रावधान किया गया है? तो भ्रामक विज्ञापनों का प्रचार करने पर सेलिब्रिटियों पर 10 लाख रुपए से लेकर 50 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। अगर पहली बार कोई सेलिब्रिटी किसी भ्रामक विज्ञापन का प्रचार करता है तो उसके ऊपर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। अगर नहीं मानता है, दूसरी बार भी ऐसे ही गलती करता है, तब उसके ऊपर 50 लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। हाल ही में पारित हुए मोटर वाहन संशोधन विधेयक 2019 के अनुसार मोटर वाहनों से संबंधित दंड शुल्क में प्रतिवर्ष कितनी वृद्धि की जाएगी? तो दंड शुल्क में प्रतिवर्ष 10% की वृद्धि की जाएगी। ये जो विधेयक है मोटर वाहन विधेयक 2019, यह मोटर वाहन अधिनियम 1988 में संशोधन करके पारित किया गया है। ठीक है, तो इसके अनुसार दंड शुल्क में हर वर्ष 10% की वृद्धि की जाएगी। जैसे कि इस विधेयक के अनुसार अगर कोई शराब पीकर गाड़ी चलाता है तो उसके ऊपर दस हज़ार रुपये का जुर्माने का प्रावधान है। तो ये दस दस हज़ार रुपये हर वर्ष नहीं रहेगा, हर वर्ष इसमें दस प्रतिशत की वृद्धि की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के नोबेल पुरस्कार विजेता टॉनी मॉरिसन का निधन हो गया है? ये अमेरिका के हैं और हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये लेखक थे। ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में इन्हें साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। इनकी एक उपन्यास थी बेवॉच, उसके लिए इन्हें उन्नीस सौ सतासी में पुलित्जर पुरस्कार दिया गया था। अमेरिका उत्तर है, इसके बारे में जानिए। अमेरिका की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप। यहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। निम्न में से किसने चार्ली चैपलिन पुरस्कार 2019 जीता है? स्टीव कुगन ने चार्ली चैपलिन पुरस्कार 2019 जीत लिया है। स्टीव कुगन जो है ब्रिटिश अभिनेता हैं और ये पुरस्कार जो है चार्ली चैपलिन के नाम पर ब्रिटिश फिल्म अकादमी द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट, 4000 किलोमीटर की साइकिलिंग ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेस जीतने वाली प्रथम महिला कौन बन गई हैं? इनका नाम है फियोना कोलबिंगर, ऑप्शन डी। ठीक है, इस तरह से 4000 किलोमीटर की साइकिलिंग ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेस जीतने वाली ये विश्व की प्रथम महिला बन गई हैं। बुल्गारिया से लेकर वेस्टर्न फ्रांस तक की दूरी इन्होंने तय की है। यूरोप में ये रेसिंग की गई थी। फियोना कोलबिंगर ये कहाँ की हैं? जर्मनी की हैं। जर्मनी की कैंसर रिसर्चर हैं ये। हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने दुनिया का पहला टू डी सोना विकसित किया है? तो हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स के वैज्ञानिकों ने टू डी सोना विकसित किया है। यह यूनिवर्सिटी किस देश में है? ब्रिटेन में है। और ये टू डी सोना जो है मनुष्य के नाखून से भी कई गुना पतला है और टू डी रूप में सोना बेहद लचीला होता है, ये प्रूव्ड हो गया है।
अच्छा, इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाएगा टू डी सोने का? बेंडेबल स्क्रीन, इलेक्ट्रॉनिक स्याही, चिकित्सा निदान परीक्षण और जल शोधन प्रणाली में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फाल्कन 9 रॉकेट की मदद से इजराइल के संचार उपग्रह एमोस 17 को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? अमेरिका की प्राइवेट स्पेस एजेंसी है, इसका नाम है स्पेस एक्स। हाल ही में इसने फाल्कन 9 रॉकेट की मदद से इजराइल के संचार उपग्रह एमोस 17 को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है। ठीक है, अच्छा ये बताइए कि अमेरिका की सरकारी स्पेस एजेंसी का क्या नाम है? उसका नाम है नासा। और ये स्पेस एक्स जो है वहाँ की प्राइवेट स्पेस एजेंसी है और इस रॉकेट को लॉन्च किया गया अमेरिका के फ्लोरिडा से। ऑप्शन में जितने भी नाम हैं सभी जो हैं स्पेस एजेंसियां हैं। इसरो भारत की स्पेस एजेंसी है, स्पेस एक्स अमेरिका की, नासा भी अमेरिका की और जाक्सा जो है जापान की स्पेस एजेंसी है। जाक्सा का फुल फॉर्म होता है Japan aerospace exploration agency. MTS का एग्जाम चल रहा है, उसके एक शिफ्ट में पूछा हुआ था इसरो के चेयरमैन कौन है वर्तमान में, तो डॉक्टर के सिवन है। ठीक है, इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। स्पेस एक्स के बारे में जानेंगे, नीचे लिखा हूँ। नासा के बारे में भी जान लीजिए, ये भी पूछ सकता है। नासा का फुल फॉर्म होता है National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है और वर्तमान में नासा के प्रमुख हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। यहाँ पे इजराइल का हम बात किए हैं, इजराइल के बारे में जान लेते हैं। इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम। यहाँ के राष्ट्रपति हैं रिवेन रिवलिन और प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। इजराइल की जो संसद है उसका नाम है नेसेट और मुद्रा का नाम है न्यू शेकेल। अब जानिए स्पेस एक्स के बारे में। इसकी स्थापना 6 मई 2002 को की गई थी। हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। वर्तमान में इसके सीईओ हैं एलन मस्क और प्रेसिडेंट हैं Gwynne Shotwell. Power Grid Corporation of India के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो Power Grid Corporation of India के सीएमडी बने हैं, इनका नाम है कांदी कुप्पा श्रीकांत, ऑप्शन सी। ठीक है, सीएमडी का फुल फॉर्म होता है चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। तो Power Grid Corporation of India के सीएमडी बने हैं कांदी कुप्पा श्रीकांत। पावर ग्रिड जो है इसकी स्थापना 23 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है।
किस देश के दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी डिएगो फोरलान ने संन्यास लेने की घोषणा की है? ये उरुग्वे के दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी हैं, ठीक है, स्ट्राइकर हैं और हाल ही में इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है। 2010 में फीफा विश्व कप हुआ था, उस समय ये पांच गोल किए हुए थे अकेले और उस समय इन्हें गोल्डन बॉल अवार्ड मिला था डिएगो फोरलान को। उरुग्वे के बारे में जान लीजिए, साउथ अमेरिकन कंट्री है उरुग्वे। इसकी कैपिटल है मोंटेवीडियो। प्रेसिडेंट है ताबारे वाजक्वेज। यहाँ की संसद का नाम है आम सभा यानी जनरल असेंबली और मुद्रा का नाम है पेसो। अगला क्वेश्चन है, ओयो होटल्स एंड होम्स ने दक्षिण पूर्व तथा मध्य पूर्व एशिया के लिए किसे मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ नियुक्त किया है? तो सीईओ बने हैं इसके मंदार वैद्य, ऑप्शन ए। ध्यान में रखिए, दक्षिण पूर्व तथा मध्य पूर्व एशिया के लिए सीईओ बने हैं। अब इस कंपनी के बारे में जान लीजिए, ओयो के बारे में जानिए। ओयो की स्थापना 2013 में की गई थी। हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है और इसके संस्थापक कौन है? रितेश अग्रवाल हैं और वर्तमान में ओयो के सीईओ हैं आदित्य घोष। अगला क्वेश्चन है, 8 अगस्त को भारत रत्न से सम्मानित प्रणब मुखर्जी यह सम्मान प्राप्त करने वाले भारत के कौन से राष्ट्रपति बन गए हैं? तो यह सम्मान प्राप्त करने वाले ये भारत के पांचवें राष्ट्रपति बन गए हैं। इसके पहले वो चार राष्ट्रपति कौन है जिन्हें यह पुरस्कार मिला है? एस राधाकृष्णन यानी Sarvepalli Radhakrishnan, Rajendra Prasad, doctor Zakir Hussain and V V Giri. अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि एपीजे अब्दुल कलाम को भी भारत रत्न मिला है, तो एपीजे अब्दुल कलाम को उन्नीस सौ संतानवे में ही भारत रत्न मिल गया था। उस वक्त वो वैज्ञानिक थे, उस समय वो राष्ट्रपति बने भी नहीं थे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रपति बनने के बाद पांचवें राष्ट्रपति बन गए हैं प्रणब मुखर्जी, जिन्हें भारत रत्न दिया गया है। अब इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। कब से कब तक? 2012 से 2017 तक। ये भारत के वित्त मंत्री भी रह चुके हैं। 2009 से 2012 तक ये वित्त मंत्री थे। किस पार्टी से? कांग्रेस पार्टी से थे। इन्हीं के साथ में दो और लोगों को भारत रत्न दिया गया है 8 अगस्त को। किसे दिया गया है? नानाजी देशमुख को और भूपेन हजारिका को। दोनों को मरणोपरांत दिया गया है। नानाजी देशमुख आरएसएस के विचारक थे, वहीं भूपेन हजारिका सिंगर थे, ठीक है। अब इसी तरह से भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले लोगों की संख्या कितनी हो गई है? 48। इस पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में पहली बार यह पुरस्कार किसे दिया गया था? तीन लोगों को दिया गया था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन को दिया गया था। अब यहाँ पे एक चीज़ और नोट करिए, 20 साल के बाद पहली बार तीन लोगों को एक साथ भारत रत्न दिया गया है। इससे पहले 20 साल पहले ही तीन लोगों को एक साथ भारत रत्न दिया गया था। इस बार जो ये भारत रत्न दिया गया है 4 साल बाद दिया गया है। इसके पहले 2015 में भारत रत्न दिया गया था, किसे? अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय। अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और मदन मोहन मालवीय ये कौन है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 के तहत जम्मू कश्मीर में जिलों की संख्या कितनी हो गई है? तो जम्मू कश्मीर में जिलों की संख्या हो गई है 20 और लद्दाख में जिलों की संख्या हो गई है 2, एक लेह और एक कारगिल। दूसरा क्वेश्चन था, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 के तहत परिसीमन के बाद जम्मू कश्मीर में कुल विधानसभा सीट की संख्या कितनी होगी? तो कुल विधानसभा सीट की संख्या होगी 114। इन दोनों क्वेश्चन का आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, कुछ लोगों ने मिस्टेक किया था और कुछ लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से डिटेल्स में लिखा था। ठीक है, तो कुल विधानसभा सीट की संख्या हो गई है 114, लेकिन सिर्फ 90 सीटों पर ही चुनाव कराए जाएंगे। अब चलिए आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मिस वर्ल्ड डाइवर्सिटी 2019 का खिताब जीता है? दूसरा क्वेश्चन है, इब्राहिम मोहम्मद सोलिह किस देश के राष्ट्रपति हैं? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा।